नमस्कार दर्शकों, दर्शकों विशेष उपाय में आपका स्वागत है। आज हम आपको एक विशेष उपाय बता रहे हैं उन जातकों के लिए, उन व्यक्तियों के लिए जिनको परेशानी हो रही है अपने वाहन से। आपने नया वाहन लिया, जैसे ही आपने नया वाहन लिया उसमें खराबी आनी शुरू हुई। कभी टेक्निकली इंजन में फॉल्ट आ गया, कभी कुछ अन्य परेशानियां, कभी गाड़ी मार्केट में जब आप लेकर के जाएंगे तो स्क्रैच, एक्सीडेंट, लाइट टूट गई, ऐसी छोटी-छोटी परेशानियां जो कि आपको ऐसे लगने लग जाता है कि मैंने ये कार या मैंने ये व्हीकल जब से लिया है, क्या ये नुकसान लेने के लिए ही किया है या गलत किसी मुहूर्त में मैंने लिया है। ऐसी सोच आपकी बन जाती है और आप विद्वानों के पास भी पूछने जाते हैं, आप अपनी कुंडली भी दिखाते हैं, परंतु ये सिलसिला रुकता नहीं है। जब भी एक व्यक्ति मेरे पास आया था, वो कहता कि जब भी मैं गाड़ी लेकर के जाता हूं, मैं परफेक्ट ड्राइवर हूं, परंतु जब भी मैंने नई गाड़ी ली है उसका एक्सीडेंट कुछ ही दिनों में, दो या चार दिनों में अवश्य हो जाता है। अगर मैं गाड़ी कहीं लेकर के जाता भी नहीं, घर के बाहर खड़ी गाड़ी में भी कोई ना कोई डेंट सुबह मुझे मिलता ही है। मित्रों, ये होते हैं आपके ग्रहों का दोष। अब इन ग्रहों को दूर करने के लिए हम बड़े प्रयास करते हैं, परंतु सफलता इसमें हमें नहीं मिल पाती। कई बार तो हम नई गाड़ी लेकर औने पौने दामों में उसे बेच भी देते हैं। हमें लगता है कि जब से ये गाड़ी ली है तब से नुकसान ही नुकसान हुआ है। तो इसके लिए ही, इन समस्याओं को दूर करने के लिए ही आज मैं आपको एक विशेष उपाय बता रहा हूं। ये विशेष उपाय पाँच दिन तक आपको करना है। मंगलवार से शुरू करना है, शुक्ल पक्ष के प्रथम मंगलवार से, और लगातार पाँच दिन बिना रुके बिना नागा आपने ये उपाय करना है। बिल्कुल आसान, बिल्कुल आसान उपाय। सोमवार, मंगलवार रात से आपको ये उपाय शुरू करना है। तो आपने पांच पान के पत्ते लेकर के आने हैं हर रोज ताजी, उन पर आपने कत्था लगवा करके लाना है।
पनवाड़ी से कहें कि पांचों पानों पर पूरे पर एक साइड में, सीधे साइड में कत्था लगा दे। कत्था लगाने के बाद सुखा के उसको आपने लाना है। उसके साथ आपने हर एक पान के पत्ते पर पांच इलायची और पांच लौंग रखने हैं और थोड़ी सी शक्कर, जो ब्राउन वाली शक्कर होती है, गुड़ वाली शक्कर, वो थोड़ी सी आपने चुटकी भर रखनी है। पांचों पत्तों को आपकी गाड़ी चाहे कोई भी है उसके चारों कोनों में, गाड़ी के अंदर चारों कोनों में एक एक पान का पत्ता आपने रखना है और जो पांचवा पत्ता होगा उसे आप बीच में रखेंगे। गाड़ी के कहीं बीच में कहीं भी स्थान आप ढूंढ लें, वहां पर आप उसको रख दें। रात को सोते समय ये कार्य कर दें और सुबह उठकर गाड़ी खोलें, पांचों पत्ते इकट्ठे करें, लौंग इलायची इकट्ठे करें और जाकर के चुपचाप बिना बताए किसी को, बिना बोले जाकर के जल में डालें। अगर जल प्रवाह के लिए कोई आपका आसपास नदी नहीं है, नहर नहीं है, जल प्रवाह नहीं है, तो आप चुपचाप इसे जाकर किसी भी मंदिर परिसर में जो पीपल का वृक्ष हो वहां पर इसे रख करके आ जाएं। ऐसा आपने पांच दिन तक करना है। जैसे ही आप ये उपाय करेंगे, आपकी गाड़ी को जो भी नुकसान हो रहे हैं उसकी वजह से आपको नुकसान हो रहे हैं, बार-बार दुर्घटनाएं हो रही हैं, वो रुक जाएंगी। इसके बाद किसी भी विद्वान व्यक्ति से आपको एक वाहन दुर्घटना नाशक यंत्र, रक्षक यंत्र बनवाना है। इसको कवच बोलते हैं। ये कवच बनवा करके आपको अपनी कार में इसे रखना है, जहां पर विद्वान आपको बताए। ये कार्य आप कर लें मित्रों। उसके बाद वाहन में किसी भी तरह की दुर्घटना के कोई चांसेस नहीं रहेंगे, आपकी सुरक्षा भी रहेगी। हनुमान जी हमेशा आपकी रक्षा करें। धन्यवाद। जय माता दी। नमस्कार।